चलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं अरोग्य सेतू एपलिकेशन में हम लोग इन कर लेते हैं एक बार वेक्शिनेशन पे क्लिक करते हैं और अपना मोबाइल नमबर लगाए में सर्वर में किसी परकार का एरर है या ना है सुबह से तो सबकुछ अच्छे से वरक कर रहा था यह अप्लिकेशन लेकिन अभी-अभी हाल इमें चार बजे का जो टाइम था रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होने का उसके बाद में यह प्रोब्लम स्टार्ट हुई है साइद काफी सारे लोगों के एकदम सर्वर पर आनिकार्णी यह सर्वर क्रैस ह चुका है यह प्रोब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है ऐसे में क्या है कि एक बात स्पस्ट हो जाती है कि इंडिया में जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होना था 18-45 तो वो रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के काण सभी लोग एक साथ सर्वर पर आये रजिस्ट्र हो गया अभी तक कर्षर घूम रहा है लेकिन किसी भी प्रकार की ओटीप या कुछ नेक्स्ट अपने सामने नहीं आ रहा है सुबह तक सब कुछ अच्छे से वर्क कर रहा था इस अप्लिकेशन का नीचे लिखा आ रहा है कोविन सर्वर इस फेसिंग इसू प्लीज ट्राइ लेटर तो बार-बार यहीं इसू सामने आ रहा है आप इसको मैंने इसको चार-पांच बार पहले भी किया लेकिन किसी भी प्रकार की ओटीपी नहीं आई कोई इसके लावा पोस्टिव रेजल्ट्स तो नहीं हुआ जल्द ही साइध इस पर इनकी टीम वर्क कर रही होगी इस इसू को solve कर दिया जाएगा लेकिन हाल फिलाल में यह इसू आपको देखने को मिल सकता है तो किसी भी परकार की चिंत्या की बात नहीं है कुछ समय के लिए वेट केजिए कुछ देर रुकने के बाद में फिर दोबारा try केजिएगा आपका registration का process जरूर complete होगा चलिए य मैं सबसे पहले अपने यहां पर mobile नमबर लगा देता हूं mobile नमबर लगाते ही जैसे ही मैं get OTP पर क्लिक करता हूं तो यहां पर भी same वहीं server की problem आ रही है नीचे time start हो जाता है कुछी देर में हालंकि लेकिन फिर भी किसी भी परकार की OTP आपकी mobile नमबर पर नहीं आ रही है तो आरेग्य से तू और कोविन और इसके साथ साथ उमंग एप तीनों से आप रजिस्टेशन कर सकते हैं लेकिन तीनों एप पर हाल फिल हाल में यहीं same जो server error है वो आप सभी को देखने को मिल सकता है तो देख पारे हैं आप यहां पर अपने पास में कोई next step नहीं आ रहा ह OTP के लिए time 3 minutes का start हो गया इंटर OTP in 180 seconds तो 3 minute का time मिलता है लेकिन मैंने पूरे time wait किया हालांकि नहीं आई OTP आप try कीजिए आपके mobile में क्या हो रहा है login तो दोस्तों क्या आपके mobile में होता है login और क्या आप registration process complete कर लेते हैं हमें comment box में comment करके जरूर बताइए क्या आपने registration कर किया यादि नहीं किया तो जैसे problem सोवल होती है सबसे पहले कीजिए registration registration की full process हमने अपनी वीडियो में बता रखी है हमने आज सुबए एक वीडियो डाले है जिसका आपको link description में और उपर i button पे भी मिल जाएगा